सीए को लेकर जिस तरीके से नोटिफिकेशन आया है, अब ऐसे में कई बातें भी अब सामने आई हैं, जिसमें सीएनआरसी का जब प्रोटेस्ट हुआ था लखनऊ में और उसके बाद दंगा भी हुआ था, जिसको लेकर एक याचिका भी दाखिल की गई थी और उस याचिका में कहा गया था कि इन दंगाइयों से वसूली की जाए और उसके बाद पीड़ितों को दिया जाए, इसके साथ साथ घंटाघर खाली भी कराया जाए। उस याचिकाकर्ता को दाखिल करने वाले शिशिर चतुर्वेदी आज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम पूछते हैं। शिशिर जी, सीए का नोटिफिकेशन आया है, आपने क्या याचिका दाखिल की थी उस समय?
लखनऊ में मैं शाम को पाँच बजे कोर्ट से आ रहा था, यहाँ लखनऊ में देखा दंगा चल रहा था, मुँह पे कपड़ा बाँध करके तलवार और गोली बम लेके लोग घूम रहे थे खुलेआम। मैंने उसी को लेकर अगले दिन याचिका की, सेम डे सुनवाई अदालत ने की और उसमें मेरी तीन प्रेयर थी। दंगाइयों को कैमरे, जो सीसीटीवी कैमरे लगे दुकानों पे, मार्केट में, थानों पे, उनके द्वारा चिन्हित करके दंगाइयों को पकड़ा जाए और पकड़ करके उनकी निजी संपत्ति को अटैच करके उसको नीलाम करके वो वसूली करके पीड़ित जिनकी दुकानें मकान जलाए गए उनको दिया जाए। ये अपनी तरीके की देश में पहला वाक्य था और सेम डे सुनने के लिए हमने प्रेयर की थी, सेम डे सुनवाई हुई और सेम डे योगी सरकार को आदेशित किया गया कि इसका कंप्लायंस कराया जाए। उसके बाद योगी जी की सरकार ने बेहतरीन काम किया और उस पर दंगाइयों को पोस्टर लगाए चिन्हित करके और वसूली की नोटिसें जारी की, लेकिन कुछ अदालती रुकावटों के कारण वो वसूली नहीं हो सकी और पीड़ियों पीड़ित जो थे उनके आँसू आज भी नहीं सूखे। तो हम ये चाहते हैं कि आज सीए के कानून जब देश में लागू हो गया है तो सरकार का इस निर्णय का हम स्वागत भी करते हैं, लेकिन इसी के साथ हम मांग करते हैं कि उन पीड़ितों के आँसू पोंछे जाए और उन दंगाइयों से वसूली की जाए। उस इतना बढ़िया कॉन्सेप्ट यह था कि उसको अन्य राज्य की सरकारों ने उसको ए, अपने हाथ में लिया और उसका कंप्लायंस अपनी राज्य सरकारों अपने प्रदेश में किया। तो अब हम चाहते हैं कि वो जो रुका हुआ रुकावटें हैं उनको दूर करे। जो सरकारी वकील हैं सरकार के, वो कोर्ट में जाके उन रुकावटों को दूर करें और कंप्लायंस कराएँ और पीड़ितों को पैसा वो दिलवाएँ और दंगाइयों पर कड़ी कार्रवाई का एक सरकार का मैसेज जाना चाहिए, जिससे ये बात सामने आए कि वो लोग आगे दंगा ना कर सके।
सीए का नोटिफिकेशन अब आ गया, आपको लगता है आपकी याचिकाओं में अब उचित कार्रवाई या आगे बढ़ाई जाएगी और जिससे जो दंगाई थे उनको उनकी प्रॉपर्टी अटैच होगी और पीड़ितों को मुआवजा मिलेगा?
बिल्कुल, मुझे लगता है योगी जी सरकार बेहतरीन काम कर रही है पूरे पूरे देश में और ये बेहतरीन काम करने के कारण मुझे आशा है कि ये मुद्दा जब आपके माध्यम से जाएगा देश में और सरकार तक पहुंचे गए मामला, तो जो रुकावटें वहां पर कोर्ट में है वो सब दूर की जाएँगी निश्चित तौर पे। आपको यहाँ होगा शाहीन बाग की थे लखनऊ में घंटाघर पार्क में एक वर्ग की महिलाएँ पूरा कब्जा कर रही थी, उसको लेकर भी मैंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका की, उन्होंने कहा पहले आप हाई कोर्ट जाइए, तो हम लोग हाई कोर्ट आए। याचिका यहाँ भी की, पूरा पार्क खाली कराने के लिए, पार्क टहलने के लिए, घूमने के लिए होता है, ना कि प्रदर्शन के लिए। तो उसके बाद वो भी खाली हुआ। तो ऐसी तरीके की जो लड़ाइयाँ हम लोग लड़ते रहते हैं और इस लड़ाई को भी अंजाम तक पहुंचाएंगे। अब की डेट जब आएगी अदालत में तो हम लोग वहाँ प्रेयर करेंगे कि जल्द से जल्द वो दंगाइयों से वसूली की जाए और पीड़ितों के आंसू को पोंछा जाए।
तो शिशिर चतुर्वेदी जी साफ तौर से याचिका करता है और उन्होंने याचिका की थी कि दंगाइयों से वसूली की जाए और पीड़ितों को मुआवजा दिया जाए। इसके साथ साथ शाहीन बाग की तर्ज पे घंटाघर पे जो महिला प्रोटेस्ट कर रही थी वहां से खाली कराया जाए। इनकी प्रेयर कोर्ट में है और लगातार उसमें सुनवाई भी हुई। अब सीएए का नोटिफिकेशन आने के बाद इनका मानना है कि उसकी पैरवी बेहतर तरीके से करेंगे और जिससे दंगाइयों से मुआवजा लिया जा सके। प्रदेश में सीएए का नोटिफिकेशन जारी हो गया है। ऐसे में जो मुस्लिम समुदाय के लोग हैं उनका क्या मानना है, हमारे साथ मुशीर खान जी मौजूद हैं जो लखनऊ के एरिया में रहते हैं। मुशीर जी, जो कल caa notification आया है, क्या लगता है आपको इसको लेकर कहाँ पर दिक्कत है और क्या होना चाहिए?
देखिए, हमको इस कानून से कोई दिक्कत नहीं है, सरकार की किसी योजना से कोई दिक्कत नहीं है। ये सरकार अगर निरपक्ष होकर कोई भी योजना लाती है, हम खुद उसका सबसे पहले खड़े होकर इस्तकबाल करेंगे, उसका स्वागत करेंगे। लेकिन इस कानून के अंदर दो एक चीजें ऐसी आ गई जो सिर्फ मुस्लिम को हिंदू धर्म से अलग कर रही, जबकि हमारा भारत सर्वधर्म समर्पित है। ये सभी धर्मों को लेके चलने वाला रहा है, ये हमारा शुरू से परंपरा रही है। बस इसमें ये चीजें कि ठीक कर ले, मैं बाकी मैं खुद इनके साथ में खड़ा हूँ।
कुछ जो मुस्लिम मौलाना हैं वो सपोर्ट कर रहे हैं इसका, चाहे कोई भी हो या खालिद खालिद फिरंगी महली हो या अन्य मौलाना।
देखिए, खालिद फिरंगी महली का अगर नाम आता है तो खालिद फिरंगी महली कोई हिंदुस्तान या लखनऊ के ठेकेदार नहीं है। वो उनकी अपनी पर्सनल राय होगी और हमको उनकी राय से लेना देना नहीं। कोई मुसलमान उनके पीछे चलने वाला नहीं है, क्योंकि ये हमेशा से साबित होता रहा है कि वो सरकारी मौलाना रहे हैं। जब मायावती की सरकार थी तब ये उस पक्ष में थे, सपा सरकार में सपा के पक्ष में थे, अब भाजपा सरकार में भाजपा के पक्ष में, उससे पहले कांग्रेस में रहे। तो इनका और ये दिल्ली वाले मौलाना, इनका कोई मतलब नहीं है, ये सरकारी मौलाना है।
यानी आप लोग चाहते हैं कुछ इसमें खामियां हैं वो दूर कर ली जाए तो आपके
बिल्कुल बिल्कुल, जो हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी और जो हमारी भारत सरकार के मुख्यमंत्री <clears throat> मोदी जी, इसमें जो खामियां हैं इसको ठीक कर लीजिए। मुसलमान कभी अलग थोड़ी जाएगा। भारत के संविधान में अगर कोई चीज है तो संविधान को पूरी तरह से मानने वाला सबसे आगे सर्वप्रथम मुस्लिम ही है।
सीएए का नोटिफिकेशन जारी होने के बाद कई तरीके की लोगों में आ, कह सकते हैं कि इसको लेकर प्रतिक्रियाएं हैं। हमारे साथ इस समय मोहम्मद सदाब जी मौजूद हैं जो रिहाई मंच के संचालक भी हैं और सबसे बड़ी बात, जब सीएनआरसी का प्रोटेस्ट हुआ था तो इन्होंने भी वो प्रोटेस्ट में कहीं ना कहीं पार्ट लिया था, खड़े हुए नजर आए थे और इस एवज में जेल तक जाना पड़ गया था, कई तरीके की यातनाएं भी मिली थी। लेकिन आज क्या कहना है उनसे हम बात करते हैं।
आ, सर, आप जिस तरीके से ये पहले भी प्रोटेस्ट हुआ और आज जब ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, अब तो क्या कहेंगे आप?
हम पहले भी इसके खिलाफ थे, CAA के और एनआरसी दोनों के खिलाफ थे, आज भी हैं। सीएए एनआरसी के खिलाफ हम सिर्फ इसलिए थे कि ये आम लोगों के खिलाफ है। इसमें आप हिंदू मुसलमान की बात बिल्कुल छोड़ दीजिए, मुसलमानों के खिलाफ तो बिल्कुल नहीं है। ये उन दलितों के खिलाफ है जो अपनी नागरिकता साबित ही नहीं कर सकते हैं, इसलिए नहीं साबित कर पाएंगे कि उनके पास ज़मीन नहीं है, भूमिहीन हैं और मजदूर हैं, जिनके पास भी कोई स-, ऐसा प्रमाण पत्र नहीं है कि वो यहाँ पैदा हुए, यहीं के रहने वाले हैं। तो ऐसे लोगों की तादाद जो है, भूमिहीन हैं या दलित हैं या और भी इसी तरह के लोग हैं जो दबे कुचले लोग हैं, गरीब लोग हैं, हिंदू भी हो सकते हैं, मुसलमान भी हो सकते हैं। उन्हीं लोगों के पास कोई प्रमाण नहीं होगा, लेकिन बाकी लोगों के पास प्रमाण है, वो साबित कर लेंगे। बाकी ये कानून ये कहता है कि जो लोग बांग्लादेश, पाकिस्तान या अफगानिस्तान से आए हैं और हिंदू हैं, उनको नागरिकता दे दी जाएगी अगर वो नहीं साबित कर पाएंगे। लेकिन पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले लोग यूपी में तो नहीं ही हैं, और भी ऐसे बहुत सारे प्रदेश ऐसे हैं जहां पर नहीं हैं। तो ऐसे लोगों को आप कहां से चिन्हित करेंगे? जो नागरिकता अपने देश की नहीं साबित कर पाता है वो कैसे साबित करेगा वो पाकिस्तान से आया है, बांग्लादेश से आया है या अफगानिस्तान से आया है? तो ये कानून आम जन के खिलाफ है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, हर गरीब के खिलाफ है जो जिसके पास कोई प्रमाण नहीं है अपनी नागरिकता साबित करने का।
सर, आप लोगों ने पहले भी प्रदर्शन किया था इसको लेकर जब ये बिल पेश हुआ था, और अब स्थिति है कि उसको नोटिफिकेशन आ गया है, क्या स्ट्रेटजी है अब आगे की, अब आप लोग क्या करेंगे इसको लेकर?
अब ये जो लोग उस पहले वाले में शामिल रहे हैं उनको या जिन लोगों पर इसका असर दिख रहा है उनसे बातचीत करके हम आगे की स्ट्रेटजी तैयार करेंगे और उसमें दो चार दस दिन तो लग ही सकता है।
क्या मान के चलें कि एक बड़ा सरकार के खिलाफ प्रदर्शन हो सकता है जिसमें अपनी बात रखी जाए?
हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। इससे कि पहले भी हो चुका है, अब भी हो सकता है और उम्मीद भी मैं करता हूं कि होगा।
जी।
यानी आप लोग इसको बिल्कुल ही नहीं मंजूर करते एक तरीके से।
नहीं नहीं, इसको मंजूर करने का कोई मामला ही नहीं है, इसलिए कि यही नहीं, अगर आप हम विदेशियों को नागरिकता दे देंगे तो अपने देश में रहने वाले लोगों को जिनको रोजगार नहीं मिल रहा है उनको तो रोजगार मिल नहीं रहा, विदेशियों का कहाँ से रोजगार देंगे? हमारे आर्थिक व्यवस्था वो और भी चौपट कर देंगे।
जी।
तो ये भी एक कारण है इसका विरोध करने का।
आपने प्रदर्शन किया था, आपको भी जेल जाना पड़ा, कई तरीके की यातनाएं मिली हैं, फिर करेंगे तो आपको नहीं लगता है कि फिर परेशानी है?
देखिए, परेशानी तो जो लोग न्याय के लिए, न्याय स्थापित करने के लिए लड़ाई लड़ते हैं उनको तो हर तरह के परेशानी उठानी पड़ती है। हम ये अपनी लड़ाई नहीं लड़ रहे हैं ना, हम हर परेशानी उठाने के लिए तैयार रहते हैं, इसलिए कि हम तो साबित कर सकते हैं, जो हमारे पास रेवेन्यू रिकॉर्ड है, हम अपनी बात कर रहे हैं, हम तो साबित कर सकते हैं कि हमारा गांव साढ़े साढ़े तीन सौ साल पहले आबाद हुआ है, हमारे पुरखों ने आबाद किया उस गांव को, तो हमारे पास तो कोई मामला ही नहीं है कि हम अपनी नागरिकता ना साबित कर पाएं। लेकिन हमें लड़ाई लड़ना है आम लोगों के खिलाफ के लिए, उनके अधिकारों के लिए, गरीबों और दबे कुचलों के अधिकारों के लिए, उनको अधिकार दिलाने के लिए हमें ये लड़ाई लड़ना है।
धन्यवाद। तो मोहम्मद सदाब जी, साफ तौर से मानना है कि ये लड़ाई जो है आम लोगों की है, दबे कुचले लोगों की है और उसके लिए ये लड़ाई लड़ी जाएगी और किसी भी तरीके से सीएए एनआरसी कबूल नहीं है। सीएए का नोटिफिकेशन आने के बाद हर वर्ग इसके बारे में बात कर रहा है, लेकिन साफ तौर से उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में जहां पर एक मैसिव प्रोटेस्ट हुआ था सीएए एनआरसी को लेकर जब इसका बिल पेश हो रहा था, ऐसे में कई वो लोग थे जो इस प्रदर्शन में भी थे, जिनको जेल भी जाना पड़ा। उसी में एक नाम है सदफ जफर का भी, जो उस दौरान पूरी तरीके से प्रोटेस्ट में साथ रही, खड़ी रही, न्याय की मांग करती रही। उनसे बात करते हैं कि आखिर वो क्या सोचती हैं। सदफ जी, आप लोगों ने प्रोटेस्ट किया एक तरीके से, बहुत प्रताड़ना झेली उस समय, आज उसका नोटिफिकेशन आ गया है सीएए का, क्या कहेंगे?
देखिए, सीएनआरसी के लिए जहां शुरू में भी हमने कहा था और आज भी ये कहते हैं कि पूरी तरीके से असंवैधानिक है। भारत एक माँ की तरह है और वो कभी डिस्क्रिमिनेट नहीं करता है। शुरू से आदिकाल से आप देख लीजिए उठा के कि तमाम ऐसे लोग आए और बसते गए और उनको कभी, और खासतौर से शरणार्थी टिबेटन्स को उठा के देख लीजिए आप कि टिबेटन्स आए और हमने खुले दिल से उनको अपनाया। तो ऐसे में धर्म और जाति के आधार पर ये इस तरह का डिस्क्रिमिनेशन करना पूर्णतः जो है वो असंवैधानिक है।
ओके, आप लोग अब क्या करेंगे, क्योंकि नोटिफिकेशन आ गया है, पहले भी प्रोटेस्ट किया था, अब क्या प्लानिंग है, कैसे इसको अब आप अपने एक्सप्रेशंस देंगे?
देखिए, यहाँ पे फिक्र हमसे ज्यादा सरकार को करनी चाहिए। फिलहाल वो 80 करोड़ लोगों को राशन दे रहे हैं, किसान को एमएसपी नहीं मिल रहा है, वो आंदोलित है, युवा को रोजगार नहीं मिल रहा है, लगातार पेपर लीक हो रहे हैं जहां जहां भाजपा के शासित राज्य हैं, वो आंदोलित हैं।
अगर यूपी में देख लीजिए तो उनहत्तर हजार जो हैं वो शिक्षा के जो वो हैं, वो लोग हैं, अभ्यर्थी हैं, वो जो है वो आंदोलित हैं। आप रोजगार दे नहीं पा रहे हैं, आप फ्री एजुकेशन दे नहीं पा रहे हैं, सरकारी स्कूल शिक्षा ध्वस्त है, सरकारी कॉलेज अस्पताल ध्वस्त है। आप नए लोगों को लाकर उनका भी यही अंजाम करेंगे? क्या उनकी भी बेटियां जो हैं वो बलात्कार के लिए न्याय ना पाकर फांसी में झूल जाएंगी और छह दिन के बाद उनके भी पिताओं का छाती आप जो है वो झूल आएंगे फांसी पे? तो ये जो इस तरीके की तमाम चीजें हैं, पहले अपना घर सुधार लो तब नए लोगों को बुलाओ। लेकिन खैर अब सरकार अगर ये करने की ठानी चुकी है, एज फार एज वो हमें नहीं छू रही है, वो हमारी डिग्निटी को नहीं छू रही है, तब तक हमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिस दिन उन्होंने हमसे कागज मांग लिए तो उस दिन हम देखेंगे कि हमें इसका किस तरह से जवाब देना है।
आप लोगों पर कई मुकदमे भी दर्ज हुए, कई तरीके की परेशानियां हुई और अब स्थिति कहीं ना कहीं एनआरसी को जारी करने के बाद क्या रहेगा? आपको डर लग रहा है कि अब फिर वैसी चीजें होंगी?
डरे तो हम तब भी नहीं थे और डरने का तो सवाल ही नहीं है। राहुल गांधी जी हमारे नेता कहते हैं डरो मत, सहो मत और डरो मत, तो ना हम सहेंगे ना डरेंगे। जहां तक बात है कि जो हमने प्रताड़नाएं झेली हैं, सरकार और कर क्या सकती है? ये सरकार रोजगार दे नहीं सकती है, शिक्षा दे नहीं सकती है, चिकित्सा दे नहीं सकती है, इज्जत दे नहीं सकती है, महिलाओं को सुरक्षा दे नहीं सकती है, प्रताड़ना ही दे सकती है। तो हम तो सर पे साफा बांध के निकले हैं। जब भी संविधान के ऊपर संकट आएगा हम उसको उसी तरीके से टैकल करेंगे। हाल फिलहाल हमें नहीं लगता है, सबसे बड़ा संकट मोदी जी स्वयं है, उनको हटाना ज्यादा जरूरी है हमारे लिए। हम इस वक्त लोकसभा चुनाव के ऊपर पूरी तरह फोकस्ड हैं और इस तरह के जो शगुफे हैं उससे हमारी सेहत पे असर नहीं पड़ता है।
एक प्रोटेस्ट फिर होगा क्या? लोग आएंगे निकल के अपनी बात रखेंगे इसको लेकर?
देखिए, जब आपकी डिग्निटी के ऊपर सवाल उठेगा, जब आपकी जो है सुरक्षा पे सवाल उठेगा, आपके पूरे अस्तित्व पे सवाल उठेगा एक भारतीय नागरिक होने के नाते, तब उसको देखा जाएगा। फिलहाल amit shah जी ने कहा है कि नागरिकता पे कोई वो नहीं है, संकट नहीं है। हमारे लीगल एक्सपर्ट्स उसको देख रहे हैं, कागज को समझ रहे हैं, उसके बाद जैसा भी होगा उस हिसाब से किया जाएगा।
थैंक यू बात करने के लिए। तो सदफ जफर जी, साफ तौर से मानना है कि जब तक हमारी डिग्निटी पर कोई असर नहीं पड़ता, यानी कि हमारे रास्तों में जब तक रुकावट नहीं आती, हम उसको देखेंगे और ज़रूर इस बारे में चर्चा भी होगी और ज़रूरत पड़ी तो आगे इसके लिए खड़ा भी हुआ जाएगा। लखनऊ से कैमरा पर्सन संदीप दुबे के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।